On 1st October 2022, Mr. X, an exporter, enters into a forward contract with BNP Bank to sell US dollar 1 lakh on 31st December 2022 at rupees 65.40 per dollar. कह रहा है कि 1 अक्टूबर 2022 को जो मिस्टर एक्स है उसने डीलर के साथ एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर किया। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर किया किस चीज़ का? अब एक जो एक्सपोर्टर है, एक्सपोर्टर के पास तो फॉरेन करेंसी होगी क्योंकि उसको फॉरेन करेंसी में पेमेंट मिली होगी, तो वो सेल करने का कॉन्ट्रैक्ट करेगा डीलर के साथ। और डीलर किस चीज़ का कॉन्ट्रैक्ट करेगा? अब अगर जो कस्टमर है वो सेल करने का कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो डीलर बाय करने का कॉन्ट्रैक्ट करेगा। तो डीलर ने बाय करने का कॉन्ट्रैक्ट किया, एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया 1 अक्टूबर 2022 को मिस्टर एक्स के साथ, और कितना, कितने का किया, अमाउंट क्या थी, 1 लाख यूएस डॉलर जो था उसको, अ, डीलर को बाय करना था। किस डेट पे बाय करना है, 31 दिसंबर 2022 को, और उसकी रेट क्या है 65.40। यानी ये कॉन्ट्रैक्ट है, कितने मंथ का कॉन्ट्रैक्ट है, यानी कितने मंथ का फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है, ये मैं पूछने की कोशिश कर रहा हूँ आपसे। तो देखो 1 अक्टूबर को कॉन्ट्रैक्ट किया था और जो कॉन्ट्रैक्ट जो सेटल होना 31 दिसंबर को होना है, यानी अक्टूबर का पूरा महीना, नवंबर दिसंबर तीन पूरा महीना, यानी 3 मंथ फॉरवर्ड का बाय कॉन्ट्रैक्ट है ये। और रेट क्या है, one dollar equal to sixty five point four zero. अब ये जो रेट देखो, जब भी रेट दे रखी होती है ना, सिर्फ आपको रेट दे रखी है, यानी कोटेशन से आपको रेट पता नहीं लगाना, रेट ऑलरेडी दे रखी है क्वेश्चन में, तो ये जो होती है फाइनल रेट होती है। अब ये फाइनल रेट है, ठीक है, तो हम ये मान करके चलेंगे कि जो डीलर जो एक्सचेंज मार्जिन जो चार्ज करता है कस्टमर से, वो एक्सचेंज मार्जिन इसमें ऑलरेडी इंक्लूडेड है, ठीक है, तो हम इसमें कोई एडिशनल एक्सचेंज मार्जिन हम इंक्लूड नहीं करेंगे। However, due to the request of the importer, Mr. X received amount on 28 November 2022. Mr. X requested the bank to take delivery of the remittance on 30 November 2022, that is before the due date. अब जो मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स जो एक्सपोर्टर है, उसने अपना सामान किसी दूसरे देश के इम्पोर्टर को बेचा होगा। वो जो इम्पोर्टर है ना, वो 3 महीने में पेमेंट करने वाला था, इसलिए जो मिस्टर एक्स है उसने बैंक के साथ 3 महीने की डीलिंग करी थी, कॉन्ट्रैक्ट किया था 3 महीने का। लेकिन जो इम्पोर्टर है ना, उसके पास अचानक से पता नहीं राम जाने कहाँ से पैसे आ गए, उसने 2 महीने बाद ही पेमेंट कर दी मिस्टर एक्स को। अब मिस्टर एक्स को 28 नवंबर को पेमेंट आई, ध्यान रखना है मिस्टर एक्स को पेमेंट कब मिली, 28 नवंबर को मिस्टर एक्स को पेमेंट मिली। और उसने बैंक को बोला कि यार मेरे को ना 28 नवंबर को मेरे को पैसे मिल गए हैं और आज यानी कि 30 नवंबर को मैं आपको कह रहा हूँ कि कृपया करके आप जो मेरे पास जो फॉरेन करेंसी है ना उसकी Delivery ले लो।
तो और जो 28 नवंबर को जो रेट दे रखी होती है ना, वो ये रेट दे रखी है। 28 नवंबर, ध्यान रखना ये 28 नवंबर की रेट है 30 नवंबर की रेट नहीं 28 नवंबर की रेट ये दे रखी है। तो 30 नवंबर को जो बैंक होता है वो कहता है चल ठीक है, बैंक मान जाता है और जो है वो अर्ली, जो फॉरेन जो कॉन्ट्रैक्ट है ना उसकी अर्ली Delivery ले लेता है। तो क्या रखा आगे कि if bank agrees to take early delivery then what will be the net inflow to mister X assuming that the prevailing prime lending rate is 18% assuming 365 days in a year. कह रहा है कि आप मेरे को ये बताओ कि अगर जो डीलर है वो अर्ली Delivery ले ले लेता है फॉरेन एक्सचेंज का, फॉरेन करेंसी का मिस्टर एक्स से, तो जो मिस्टर एक्स को जो टोटल इनफ्लो होगा वो कितने का इनफ्लो होगा। और साथ ही साथ इसने हमें लेंडिंग रेट बता रखा है। लेंडिंग रेट माने कि इंटरेस्ट रेट, यानी इस क्वेश्चन में इंटरेस्ट भी है। तो इसने हमें इंटरेस्ट रेट बता रखा बता रखा कि आपको एक ईयर में यानी एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन आपको मानना है। तो यहाँ तक था हमारा सवाल। अब हम इस सवाल को सॉल्व करते हैं। तो नीचे आ जाओ थोड़ा। तो सबसे पहले तो हम वही अपना टी शेप बना लेंगे, एक तरफ कस्टमर लिखेंगे, एक तरफ मार्केट लिखेंगे। डीलर कस्टमर के साथ जितनी भी ट्रांजैक्शंस करेगा वो इस वाले कॉलम में आएगी, कस्टमर वाले कॉलम में। और डीलर मार्केट के साथ जो ट्रांजैक्शन करेगा, मार्केट मतलब मतलब कि मार्केट में जो ओरिजिनल डीलर बैठा हुआ है जिसके पास फॉरेन करेंसी है, उसके साथ जब अपना डीलर, जो कि अपना डीलर तो बिचौलिया होना एक तरीके से, तो अपना डीलर जो डील करेगा मार्केट वाले डीलर के साथ, वो सारी ट्रांजैक्शंस को वो यहाँ पे इस वाले कॉलम में वो रिकॉर्ड करेगा। तो सबसे पहले उसने कस्टमर के साथ थ्री मंथ फॉरवर्ड का बाय कॉन्ट्रैक्ट किया, one dollar is equal to sixty five point four zero का। तो हमने यहाँ पे उसको नोट कर दिया। इसको मैं ब्लैक कर देता हूँ ताकि आप आसानी से डिस्टिंग्विश कर पाओ कि आंसर क्या है और मैं क्या लिख रहा हूँ अभी। तो किया कस्टमर के साथ। अब कस्टमर के साथ अगर इसने बाय का किया तो ये फॉरेन करेंसी लेकर के उसका अचार तो डालेगा नहीं, इसको तो कहीं बेचना ही है। तो इसने क्या किया, इसने मार्केट के जो डीलर है उसके साथ भी कांटेक्ट किया होगा बेचने का। अगर कस्टमर से खरीदने का किया तो उसके साथ भी बेचने का कांटेक्ट किया होगा, क्योंकि ये लेकर के उसका अचार तो डालेगा नहीं, है ना, या उसको जला करके आग तो तापेगा नहीं। तो इसने मार्केट के साथ किया होगा, लेकिन मार्केट वाला रेट हमें पता नहीं है। अगर इस कस्टमर के साथ बाय का किया तो मार्केट के साथ सेल का किया होगा इक्वल पीरियड का, लेकिन रेट हमें नहीं पता तो उससे कोई फ़र्क पड़ता भी नहीं है, रेट हमें नहीं पता है तो कोई बात नहीं। आप जहाँ पे आप जितने भी क्वेश्चंस आएँगे ना, आप उसमें देखोगे कि एक आध सिचुएशन ही ऐसी होती है जहाँ पे ये वाला रेट जो है वो यूज़ में आता नहीं, तो जनरली ना ये वाला रेट जितने भी अभी तक हमने क्वेश्चन किया उसमें यूज़ में नहीं आया है।
ठीक है, कोई बात नहीं। अब 28 नवंबर को ये कहता है कि आप आ, मेरे पास पैसे आ गए हैं और 30 तारीख को आकर के, 28 नहीं 30 तारीख को आकर के कहता है हमसे, मेरे से पैसे ले लो। लेकिन 30 तारीख की तो हमें रेट दे ही नहीं रखी है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ पे हाईलाइट करा करा रखा है कि 28 नवंबर की रेट है। ये कब की रेट है? 28 नवंबर की, 30 तारीख की रेट नहीं है। तो देखो मैन, एक बात होता है कि अगर आपको 28 को तारीख को पैसे आते हैं ना तो दो दिन आपको लग जाते हैं, आपको दो दिन लग जाते हैं पैसों को आने में या पैसों को रिसीव करने में, मतलब पैसों की Delivery में दो दिन आपको लग जाते हैं। यानी एक्चुअल में जो पैसे हैं वो कब रिसीव हुए, वो एक्चुअल में रिसीव हुए तीस तारीख को, अट्ठाईस तारीख को आए और उसकी Delivery लेने में, यानी बैंक को जब उसकी Delivery लेना था तो बैंक ने तीस तारीख को उसकी Delivery ली, यानी दो दिन लगे हैं ना, अट्ठाईस प्लस दो तीस दिन लगे Delivery लेने में। तो ये जो रेट है ना, आप ये तीस तारीख की रेट मान करके चलो। एक आध एक शायद एक दो क्वेश्चन और है ऐसा जहाँ पे इस तरीके का है, Delivery वाला जो डेज है उसको भी कंसिडर करना है, तो वहाँ पे देख लेना आप। एक दो क्वेश्चन ही ज़्यादा है नहीं। ये जो डेट दे दे रखी है ना, आप इसको जो और जो Delivery की जो दो दिन का डेट होता है ना, उसको प्लस करके जो डेज आएगा वो आपको उसी डेट का उसको आपको रेट मानना है। तो ऐसा हम ऐसा हम मान करके चलेंगे कि अट्ठाईस तारीख की नहीं बल्कि तीस तारीख की रेट है। कब की है? तीस तारीख की रेट है, ठीक है। तो अर्ली Delivery कस्टमर ने रिक्वेस्ट करी तो हमने अर्ली Delivery ले ली, ठीक। अब दिक्कत ये हो गई कि यार पैसे तो मेरे पास आ गए, अब मैं इस पैसे का क्या करूं, क्योंकि जो मार्केट में जो डीलर बैठा उसके साथ मैंने थ्री मंथ फॉरवर्ड का मैंने सेल कॉन्ट्रैक्ट किया है, लेकिन पैसे मेरे पास अभी आ गए और थ्री मंथ फॉरवर्ड का जो सेल है कॉन्ट्रैक्ट है उसको मैच्योर होने में एक महीना और है, तो मैं क्या करूँगा, अपने पास पैसे तो रखूँगा नहीं, मैं मार्केट में बेच दूंगा। तो मैंने उसी दिन मार्केट में बेच दिया। मार्केट में बेचा मतलब कि मार्केट में अगर मैं बेचने के लिए जाऊंगा तो मैं एज ए डीलर जाऊंगा, मैं कस्टमर के कहने पे मार्केट में बेचने के लिए नहीं जा रहा हूँ। देखो पिछले जितने भी क्वेश्चंस है ना, पिछले जितने भी क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन की सीक्वेंसिंग तो आपको पता नहीं होगी, तो जो ज़्यादातर क्वेश्चंस होते हैं कैंसिलेशन वाले, कौन से क्वेश्चन? कैंसिलेशन वाले। कैंसिलेशन वाले क्वेश्चन में जब कस्टमर कहता है कैंसिल करने के लिए, तो वो डीलर को कहता है कि देखो मेरे साथ आप बाय सेल तो कर नहीं सकते, आप दूसरे के साथ बाय सेल जा करके कर लो। तो ये मार्केट में कस्टमर जो डीलर होता है मार्केट में दूसरे डीलर के साथ बाय सेल जा करके करता करता तो है, लेकिन ये एज अ डीलर नहीं करता, एज अ कस्टमर करता है, क्योंकि कस्टमर के कहने पे ये मार्केट में गया है बाय सेल करने के लिए। लेकिन क्या यहाँ पे कस्टमर कह रहा है, यहाँ पे कोई क्या कोई कैंसिलेशन वाला पॉइंट है? नहीं, यहाँ पे कस्टमर नहीं कह रहा है डीलर को कि आप मार्केट में जा कर के एक महीने बाद आपको जो है सेल करना था तो अब आप मार्केट में जा कर के जो पैसे आपके पास आ गए हैं उसको आप सेल कर दो, क्योंकि एक महीना रख के क्या करोगे। ऐसा तो कोई कस्टमर नहीं कह रहा है, ये खुद ही सोच रहा है कि यार एक महीने पहले मेरे पास पैसा आ गया, मैं इस पैसे का क्या करूँ, मैं मार्केट में जाके बेच देता हूँ। यानी अब एक डीलर और दूसरे डीलर के बीच में ट्रांजैक्शन हो रही है। क्या ट्रांजैक्शन हो रही है? एक डीलर का दूसरे डीलर के साथ ट्रांजैक्शन हो रही है। और जब डीलर टू डीलर ट्रांजैक्शन होती है ना, तब उसमें हम एक्सचेंज मार्जिन नहीं लगाते हैं, ठीक है। लेकिन डीलर फिर भी नींबू निचोड़ने की कोशिश करता है। तो डीलर क्या करेगा, अभी तीस तारीख को बेचने के लिए जाएगा, अपना लोकल डीलर, अपना बिचौलिया ओरिजिनल डीलर को बेचने के लिए जाएगा। तो ओरिजिनल डीलर क्या कर रहा है, खरीद रहा है ना, तो खरीदेगा कम से कम रेट पर, क्योंकि इसको नींबू निचोड़ना सारा का सारा मतलब देखो डीलर की मेंटेलिटी होती है कि अगर उसको पैसा लेना है कोई चीज़ सेल करके तो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा लेने की कोशिश करेगा। लेकिन अगर उसको कोई चीज़ उसको खरीदनी है और ख़रीदने के एवज में उसको पैसे देना तो सोचेगा कंजूस, कम से कम पैसे देने की कोशिश करेगा। यही इसी तरीके से तो डीलर की हमारी मतलब माइंड में पिक्चर आता है कि डीलर कौन होता है, जो सबसे पैसे खाता है, अपने रिश्तेदार अपने बाप से भी पैसे खा जाता है, उसे हम कहते हैं डीलर, अपने बाप से भी कमीशन खाता है। तो यहाँ पे डीलर क्या करेगा, मार्केट वाले जो डीलर है वो कम से कम रेट देगा। तो कम से कम रेट कौन सा हुआ, sixty five point twenty two का कम से कम रेट हुआ, तो ये स्पॉट हुआ। बट वन मंथ, ठीक है, सॉरी वन मंथ नहीं, स्पॉट रेट अभी बेच रहे हैं तो स्पॉट रेट रेट तो ये तो sixty five point twenty two पे देखो क्या कर रहा है, सेल करना पड़ रहा है हमारे बेचारे लोकल डीलर को। अब सेल तो कर दिया, लेकिन जो ओरिजिनल जो मार्केट में डीलर बैठा उसके साथ हमने एक कॉन्टैक्ट और किया कि एक महीने बाद मैं उसको क्या करूँगा, सेल करूँगा फॉरेन करेंसी। अब मेरे पास तो फॉरेन करेंसी है नहीं, जो आए वो मैंने बेच दी, क्योंकि मेरे पास एक महीना पहले ही आ गया था। अब एक महीने तक रख के तो रख नहीं सकता था उसको मैं अपने साथ, तो मैंने बेच दिया। यानी मेरे को वन मंथ का फॉरवर्ड का मेरे को बाय कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, वन मंथ फॉरवर्ड का मेरे को बाय कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, ताकि मैं उसको एक महीने बाद पैसे दे पाऊँ। तो मैं मार्केट में किसी और डीलर के डीलर के पास जाता हूँ, उसके साथ मैं वन मंथ फॉरवर्ड का बाय कॉन्ट्रैक्ट करता हूँ। वो देखो वन मंथ फॉरवर्ड का मैंने बाय कॉन्ट्रैक्ट किया, लेकिन अगर मैं बाय कर रहा हूँ तो ये क्या करेगा, सेल करेगा, दूसरा डीलर सेल करेगा। अब यहाँ पे डीलर टू डीलर ट्रांजैक्शन हो रही है, मतलब इसमें एक्सचेंज मार्जिन इन्वॉल्व नहीं होगा। तो डीलर दूसरा डीलर जब सेल करेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा लेने की कोशिश करेगा, यानी हाईएस्ट रेट पे वो सेल करेगा। हाईएस्ट रेट कौन सा हुआ, sixty five point twenty two, but ये स्पॉट रेट है। फॉरवर्ड रेट कब निकलेगी, स्पॉट रेट में अगर हम प्रीमियम प्लस करेंगे या फिर अगर डिस्काउंट दे रखा हो तो डिस्काउंट माइनस कर देंगे, तब हमारी फॉरवर्ड रेट निकल जाएगी। तो जो हाईएस्ट रेट है वो कौन सी है स्पॉट की, sixty five point twenty seven, और जो हाईएस्ट प्रीमियम है वो कौन सा हुआ, फिफ्टीन का। अब देखो इसको पंद्रह रुपये नहीं माना, मैंने आपको ऑलरेडी कॉन्सेप्ट वाली वीडियो में बता रखा है कि स्पॉट रेट को किस किस तरीके से प्रेजेंट किया जा सकता है, या फिर फॉरवर्ड रेट को, या फिर प्रीमियम को किस किस तरीके से प्रेजेंट किया जा सकता है। तो यहाँ पे जो प्रीमियम है ना, इसका मतलब है ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो और ज़ीरो पॉइंट वन फाइव, यहाँ पे प्रीमियम का ये मतलब हुआ। यानी जो डेसिमल प्लेसेस है ना, डेसिमल प्लेसेस हैं ये, ये क्या ज़ीरो पॉइंट करके है ये, ऐसा तो हो नहीं सकता ना ये प्रीमियम मतलब पैंसठ रुपये पे आप पंद्रह, दस दस रुपये का प्रीमियम ले रहे हो तो एक तो ये भी लॉजिकल नहीं है। प्लस मैंने आपको मैंने आपको कॉन्सेप्ट वाली वीडियो में बताया था कि प्रीमियम को किस किस तरीके से क्वेश्चन में आपको प्रेजेंट किया जाएगा तो आपको इसका, इससे मतलब क्या निकालना है। तो यहाँ पे मतलब निकलता है पॉइंट टेन रुपीज़ और पॉइंट फिफ्टीन रुपीज़। तो प्रीमियम कौन सा, यानी ज़्यादा वाला स्पॉट रेट लिया, ज़्यादा वाला प्रीमियम लिया तो ज़्यादा वाला फॉरवर्ड रेट लेगा। ज़ाहिर सी बात है, अगर आप किसी को, कोई आपको अगर कुछ बेचेगा तो ज़्यादा सामान, ज़्यादा ज़्यादा पैसा लेने की कोशिश करेगा। यानी डीलर ज़्यादा स्पॉट रेट ले रहा है, फिर ज़्यादा प्रीमियम भी चार्ज कर रहा है ना, क्योंकि ये क्या है, ये शेर है जंगल का, सबको खा जाएगा डीलर। बताया था ना, डीलर किसी को नहीं छोड़ता है। तो ज़्यादा ज़्यादा रेट ले रहा है प्रीमियम का, ज़्यादा ज़्यादा स्पॉट वाला प्रीमियम का रेट लेकर के इसका रेट कितना बन रहा है, इसको हमारा जो लोकल डीलर है उसको कितना का रेट पड़ रहा है, sixty five point forty two, यानी one dollar equal to sixty five point forty two में ये वन मंथ फॉरवर्ड का बाय कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है ये। तो यहाँ पे जितने भी कॉन्ट्रैक्ट थे हमने सारी की सारी देख ली। अब देखते हैं इसके ऊपर क्या कोई interest, swap gain loss, flat charge है, कैंसिलेशन वाला कुछ लगता है। देखो कैंसिलेशन वाला तो लगेगा नहीं, क्योंकि कैंसिलेशन का कोई पंगा ही नहीं है, तो कैंसिलेशन तो एन ए, फ्लैट चार्ज लगेगा, फ्लैट चार्ज नहीं लगेगा क्योंकि फ्लैट चार्ज के बारे में जब तक कुछ दिया ना हो तब तक हम फ्लैट चार्ज लगाते ही नहीं है, तो फ्लैट चार्ज भी हो गया। अब इंटरेस्ट की बात करते हैं, तो इंटरेस्ट हम कब लग, इंटरेस्ट का पंगा कब आता है? इंटरेस्ट का पंगा तब आता है जब ड्यू डेट से पहले या बाद में, यानी अदर देन ड्यू डेट किसी भी तरीके की कोई ट्रांजैक्शन हुई हो जिसमें कैश फ्लो हुआ हो। क्या हुआ है ऐसा? तो देखो ड्यू डेट से पहले हमने जो Delivery है वो एक्सेप्ट कर ली है, यानी ट्रांजैक्शन तो हुई है ड्यू डेट से पहले। अच्छा, ड्यू डेट से पहले दो ट्रांजैक्शन और हुई है, इसके अलावा Delivery एक्सेप्ट करने के अलावा दो ट्रांजैक्शन और हुई है कि हमने सेल किया है और एक वन मंथ फॉरवर्ड का बाय का कॉन्ट्रैक्ट किया है, तो कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर तो कैश फ्लो नहीं होगा, जो सेल किया है इसमें कैश फ्लो है, यानी ड्यू डेट से पहले मैंने क्या किया होगा, मैंने सेल किया है, यानी मेरे पास इनफ्लो आया है। किस रेट से आया inflow, one dollar equal to sixty five point twenty two के रेट से आया, और आउटफ्लो हुआ है। आउटफ्लो कैसे? क्योंकि ड्यू डेट से पहले मैंने Delivery एक्सेप्ट करी है। अब Delivery एक्सेप्ट करी होगी तो मैंने कैश की पेमेंट भी तो करी होगी, तो किस रेट पे करी है, one dollar equal to sixty five point forty के रेट पे करी है, यानी इस रेट पे मैंने, इस रेट की आउटफ्लो है और इस रेट की इनफ्लो है, लेकिन ये एक डॉलर का रेट है तो वन लाख डॉलर का ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट है, कॉन्ट्रैक्ट तो वन लाख डॉलर का है और ये एक डॉलर का रेट है ये तो, तो वन लाख डॉलर पे कितना जो है वो नेट आउटफ्लो होगा, तो वन लाख डॉलर पे आप देख लो, देखो टोटल आउटफ्लो तो ज़्यादा हो रहा है ना, इनफ्लो कम हो रहा है, इनफ्लो की rate sixty five point twenty two है, तो इनफ्लो कम है आउटफ्लो ज़्यादा हो रहा है, तो एक डॉलर पे अगर इतना आउटफ्लो हो रहा है तो वन लाख डॉलर पे कितना आउटफ्लो होगा। अब जितना भी आउटफ्लो होगा ना उसके ऊपर आप इंटरेस्ट का रेट, इंटरेस्ट बताओ कितना होगा, तो रेट है अठारह परसेंट का रेट है और तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, और हमने ड्यू डेट से कितना कितना दिन पहले हमने ये कैश फ्लो हुआ है, तो ड्यू डेट से ये इकतीस दिन पहले हुआ है। क्यों? क्योंकि हमने ये जो Delivery है ना ये तीस तारीख को ली है और इकतीस दिसंबर ओरिजिनल ड्यू डेट था, यानी हमने इकतीस दिन पहले क्या किया, ये Delivery ली है। तो इकतीस दिन का आप इंटरेस्ट रेट इंटरेस्ट चार्ज निकालोगे तो आप, आपका आएगा twenty two seventy five point one eight one, दो सौ पचहत्तर रुपया आएगा, ठीक है, और अठारह पैसा। तो इंटरेस्ट तो हमने निकाल लिया। अब स्वैप गेन या लॉस निकालते तो स्वैप गेन या लॉस कब निकालते हैं? स्वैप गेन या लॉस हम तब निकालते हैं जब जो ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उनके अलावा कोई और कॉन्ट्रैक्ट हुआ हो, जो कि जाहिर सी बात है कैंसिलेशन वाला कॉन्ट्रैक्ट ना हो, तो ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट के अलावा कोई और कॉन्ट्रैक्ट हुआ हो जो कि कैंसिलेशन कॉन्ट्रैक्ट ना हो और उसमें हमें गेन या लॉस हो रहा हो। तो देखो ये ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट है, ओरिजिनली तो हमें Delivery लेनी थी ना, भले हमने अर्ली ले ली, लेकिन ओरिजिनली तो ये कॉन्ट्रैक्ट होना ही थे, ये ट्रांजेक्शन तो होनी ही थी, तो ये तो ओरिजिनल वाली ट्रांजेक्शन है। हाँ, ओरिजिनल के अलावा दो हुआ है जिसमें कैंसिल, जो कि कैंसिलेशन नहीं है, कैंसिलेशन वाला कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ है, कैंसिलेशन वाला कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, दो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, इन दोनों का डिफरेंस हमारा स्वैप गेन या लॉस निकल के आ जाएगा। देखो 65.42 का हमने बाय का कॉन्ट्रैक्ट किया है और 65.22 पे सेल का कॉन्ट्रैक्ट किया है, यानी हमारा बाय का रेट हमारा ज़्यादा है तो मतलब हमें लॉस हो रहा है। तो एक डॉलर पे अगर इतना का लॉस हो रहा है तो वन लाख डॉलर पे कितने का लॉस होगा, तो हमने इंटू कर दिया वन लाख डॉलर से, तो आ गया आंसर ट्वेंटी थाउजेंड, यानी ट्वेंटी थाउजेंड का लॉस हो रहा है। यानी हमें लेना कितना है, हमें कितना लेना है कस्टमर से, हमें एक तो हमारा जो ट्वेंटी थाउजेंड का लॉस है ये लेना है और जो दो सौ पचहत्तर रुपये का जो इंटरेस्ट है हमें ये लेना है, ठीक। यानी जो टोटल इनफ्लो हुआ मिस्टर एक्स को, इसने मिस्टर एक्स का टोटल इनफ्लो पूछा है ना, तो मिस्टर एक्स को टोटल इनफ्लो कितने का हुआ, तो आप ये देखो, ये तो हमने उसको दिया, डीलर ने मिस्टर एक्स को Delivery के ऊपर इतना तो पे किया होगा, किया, किया गया होगा, क्योंकि रेट यही तय हुआ था sixty five point four zero का, है ना, और एक लाख डॉलर के लिए तय हुआ था, तो इतना तो रेट पे किया गया होगा। और जो इंटरेस्ट चार्जेस हैं, जो इंटरेस्ट का जो इसको लॉस हुआ है डीलर को दो सौ पचहत्तर रुपये का, वो भी तो चा-, चार्ज किया जाएगा, तो दो सौ पचहत्तर रुपये का इंटरेस्ट चार्ज किया गया, और बीस रुपये का जो स्वैप लॉस है वो भी चार्ज किया गया, यानी टोटल कितना चार्ज किया गया, बीस हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये टोटल चार्ज किया गया। यानी डीलर ने दिए कितने, पैंसठ लाख चालीस हज़ार डीलर ने दिए, और चार्ज कितना किया, वापस चार्ज कितना किया, twenty thousand two seventy five, यानी टोटल इनफ्लो मिस्टर एक्स को कितना हुआ, ये देखो पैंसठ लाख उन्नीस हज़ार सात सौ पच्चीस रुपये का टोटल इनफ्लो हुआ मिस्टर एक्स को, ठीक है। आ, आशा करता हूँ आपको सवाल समझ में आ गया हो अच्छे से सॉल्यूशन। कोई भी दिक्कत आई तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना अपनी प्रॉब्लम, मैं सॉल्व करने की उसको कोशिश करूँगा।